अगर आपका किसी भी Bank में अकाउंट है और उसमें आधार कार्ड लिंक नहीं है तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किसी भी Bank में आधार लिंक कर सकते हो बिना Bank जाए। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और कंप्लीट जानकारी दे देंगे अपने खाते में आधार को कैसे लिंक कर सकते हो। ये सर्विस हाल ही में लॉन्च की गई है, जिसमें आपका किसी भारत के किसी भी Bank में है तो उसका लिंक करने का प्रोसेस बता दिया जाता है। ऑनलाइन कैसे आप अपने आधार कार्ड को Bank से लिंक कर सकते हो, Bank Account से, उसके लिए। तो चलिए इसके लिए सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है जो भी आप इस्तेमाल करते हैं, और यहाँ पे आपको सर्च करना है ई आधार लिंक स्टेटस। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो check Aadhaar and bank account linking status पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गो टू माई इस पे क्लिक करना है, गो टू माई आधार, और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा check Aadhaar bank account seeding, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको अपना आधार नंबर देना है, सिक्योरिटी कोड देना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपके आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला गया है, उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद सबमिट वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शंस आएगा। यहाँ पर check Aadhaar bank linking status में बताया जा रहा है congratulations your bank mapping has been done. उसके बाद आपका आधार नंबर है, फिर आपका Bank का स्टेटस है कि आपका अकाउंट लिंकिंग है, उसके बाद यहाँ पर एक्टिव है, कब लिंक हुआ और कौन से Bank में लिंक है, वो सारा डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब मान लीजिए कि आपका दूसरा कोई खाता है जो यहाँ पर शो नहीं कर रहा है या फिर यहाँ पर लिंकिंग इस तरीके से नहीं आ रहा है, तो अब आप किसी भी और खाते में या फिर, फिर जो आपका खाता है उसमें कैसे लिंक कर सकते हो। तो इसके लिए क्या करना है, आपको सबसे पहले गो अपने किसी भी ब्राउज़र में आ जाना है और यहाँ पे सर्च करना है अपने Bank का नाम, जो भी आपके Bank का नाम है, suppose UCO bank Aadhaar linking. तो मैं यहाँ थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करता हूँ, यहाँ पे और स्क्रॉल करता हूँ तो एक ऑप्शन दिख रहा होगा यूको Bank ओटीपी सर्विस, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका केवाईसी लिया जा रहा है। केवाईसी करने के लिए आपको अपना अकाउंट नंबर देना है, आधार नंबर देना है, मोबाइल नंबर को एंटर करना है और सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सबमिट पे क्लिक कर दोगे तो आपके Bank में जो मोबाइल नंबर लिंक है या फिर जो आधार में लिंक है, दोनों में से किसी एक पे ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को एंटर करेंगे और सक्सेसफुली आपका जो Bank Account होगा वो लिंक हो जाएगा आधार से। अब आप एपीएस के थ्रू पैसे को जमा निकासी कर सकते हो। उसके बाद चलिए अब अगर और किस कोई Bank है आपका, यहाँ पे सर्च करता हूँ union bank Aadhaar link search करता हूँ तो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन आ रहा है मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा जहाँ पे सबसे पहले मांगा जा रहा है यूनियन Bank का अकाउंट डिटेल। सबसे पहले आपको अपना अकाउंट नंबर देना है, फिर उसी अकाउंट नंबर को दोबारा एंटर करना है और आपके खाते में आपका क्या नाम है पूरा नाम देंगे। उसके बाद ये Bank Account डिटेल कंप्लीट हो चुका है। अब आपको आधार डिटेल में आधार का डिटेल देना है। सबसे पहले आपको अपना आधार नंबर डालना है। उसके बाद आपको फिर से आधार नंबर डालना है और यहाँ पे आपके आधार कार्ड में जो भी आपका नाम है वो नाम डालेंगे। उसके बाद ये भी डिटेल कंप्लीट हो चुका है। कॉन्टैक्ट डिटेल में आपको मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालना है और सबमिट पे क्लिक कर देंगे। आपने जो मोबाइल नंबर को यहाँ पे एंटर किया है वो मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को एंटर करते ही आपका Bank Account 24 घंटे के अंदर आधार से लिंक हो जाएगा और एपीएस के थ्रू आप पैसे को जमा निकासी भी कर सकते हो। और जिस वजह से आपका Bank Account में कोई भी प्रॉब्लम है आधार की वजह से, तो वो भी कर सकते हो। अब चलिए और कोई देखते हैं। यहाँ पे मैं Bank ऑफ बड़ौदा का सर्च करता हूँ बी ओ बी, और इस वेबसाइट पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जो भी आपने मोबाइल नंबर डाला उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा और यहाँ पे सक्सेसफुली आपका Bank Account यानी कि 24 से बहत्तर घंटे के अंदर Bank ऑफ बड़ौदा का किसी भी टाइम आपका आधार लिंक हो जाता है और आप एपीएस के थ्रू यहाँ पर भी पैसा निकाल सकते हो। अब देखिए जितना भी Bank है जो भी आधार लिंक होगा उसमें एपीएस के थ्रू आप पैसा निकाल सकते हो। आपका Bank Account बंद है तो केवाईसी के वजह से तो उसको भी यहाँ से कर सकते हो चालू ऑनलाइन। उसके बाद चलिए अब और कोई Bank को सर्च करते हैं। मैं यहाँ पे एसबीआई का सर्च करता हूँ। यहाँ पे मैं एसबीआई का सर्च करता हूँ। यहाँ पर मैं SBI bank Aadhaar link search करता हूँ। तो यहाँ फर्स्ट यहाँ सेकंड वाले पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे सिंगल सेकंड वाले पर क्लिक करेंगे एक पीडीएफ ओपन हो जाएगा, जहाँ पे ये ऑनलाइन ही कैसे आप लिंक कर सकते हो इसका प्रोसेस बताया गया है। सबसे पहले मैं S B I anywhere app में लॉगिन करूंगा, उसके बाद उसमें रजिस्टर करूंगा, फिर यहाँ पे आधार का डिटेल देंगे और क्लिक आधार लिंकिंग पे क्लिक करेंगे। अब मेरे पास कस्टम सी I F आ जाएगा डाउन लिस्ट में, फिर उसका टर्म एंड कंडीशन सिलेक्ट करेंगे और ओटीपी देकर हम अपने एसबीआई का अकाउंट में आधार को लिंक करने का रिक्वेस्ट भेज देंगे। यहाँ पर 24 से बहत्तर घंटे में आपका आधार link Bank Account से हो जाएगा। यहाँ पे चलिए हम फटाफट से करते हैं क्योंकि वीडियो ऑलरेडी लंबी हो जाएगी। इंडियन Bank को यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ और फर्स्ट ऑनलाइन आधार सीडिंग पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ऑनलाइन आधार सीडिंग पे क्लिक करता हूँ तो अकाउंट नंबर डालना है, फिर कैप्चर कोड डालना है, I agree करना है, सबमिट कर देना है। इंडियन Bank का टर्म एंड कंडीशन ये है कि जो भी आपके अकाउंट से आधार, जो भी आपके अकाउंट से मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा और ओटीपी देने के बाद आपका सक्सेसफुली Aadhar Card link कर दिया जाएगा। अब चलिए दूसरे पे आते हैं। मैं यहाँ पर, पर मैं पंजाब नेशनल का सिलेक्ट कर लेता हूँ। पंजाब पंजाब नेशनल लिखने के बाद फर्स्ट वाले पे मैं क्लिक करूँगा। फर्स्ट वाले पे क्लिक करने के बाद नीचे में, नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा click here, click here for OTP based Aadhaar seeding, यानी कि ओटीपी के थ्रू मैं अपना Aadhar Card link कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अकाउंट नंबर डालना है, कैप्चर कोड डालना है और कंटिन्यू कर देना है। सबसे पहले आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी और कैप्चर कोड आधार डिटेल दे देंगे।
उसके बाद आपका सक्सेसफुली Bank Account में आधार कार्ड लिंक हो जाएगा। अगर अगर इनमें से भी जितना मैंने बताया ये सब भी नहीं आपका Bank Account कोई अदर है तो आपको सिंपली अपना बैंक का नाम, उसके बाद आप लिखेंगे आधार लिंकिंग, आपके सामने सक्सेसफुली वेबसाइट आ जाएगा। उस वेबसाइट पे जाएंगे और सक्सेसफुली आप अपने आधार से Bank Account को लिंक कर देंगे। Bank Account लिंक होने के बाद चौबीस बहत्तर घंटे का समय लगता है, लिंक हो जाएगा। उसके बाद आप किसी भी काम को कर सकते हो। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। I hope कि ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।